फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल Don't Miss GK में। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं हाथरस जिले में कुल कितने गांव, तहसील, ब्लॉक और जनसंख्या है। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही छोटा है, आप इसे पूरा देखें। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों हाथरस जिला जो है भारतीय राज्य उत्तर प्रदेश का एक जिला है। जिले का मुख्यालय हाथरस है। यह अलीगढ़ मंडल का एक हिस्सा है। जिले का कुल क्षेत्रफल 1840 वर्ग किमी है। दोस्तों हाथरस जिले का गठन जो है 3 मई उन्नीस सौ सत्तानवे को अलीगढ़, मथुरा और आगरा जिले के हिस्से को मिलाकर किया गया था। दोस्तों यहाँ पर तहसील की बात करें तो हाथरस जिले में कुल कितने तहसील हैं, तो वर्तमान में हाथरस जिले में कुल 4 तहसील हैं और उनके नाम हैं सादाबाद तहसील, सासनी तहसील, सिकंदरा राऊ तहसील और हाथरस तहसील। ये 4 तहसील हैं हाथरस जिले में। अगर हम गांव की संख्या की बात करें, हाथरस जिले में कुल कितने गांव हैं, तो सादाबाद तहसील में 134 गांव हैं, सासनी तहसील में 115 गांव हैं, सिकंदरा राऊ तहसील में 165 गांव हैं और हाथरस तहसील में 273 गांव हैं। अगर इन चार तहसील की संख्या को मिलाया जाए तो हाथरस जिले में कुल छः सौ सतासी गांव हैं वर्तमान में। अगर हम ब्लॉक की बात करें तो हाथरस जिले में कुल 7 ब्लॉक हैं। हाथरस जिले में एक लोकसभा और 3 विधानसभा सीटें हैं। हाथरस जिले में 11 पुलिस स्टेशन हैं। अगर हम जनसंख्या की बात करें तो 2011 की जनगणना के अनुसार हाथरस जिले की आबादी पंद्रह लाख चौंसठ हज़ार सात सौ आठ है, जिसमें पुरुष की जनसंख्या आठ लाख छत्तीस हज़ार एक सौ सत्ताईस है और महिलाओं की जनसंख्या सात लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ इक्यासी है। ये जनगणना 2011 की जनगणना के अनुसार लिया गया है। तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी जानकारी हाथरस ज़िले की। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। तो चलिए मिलते हैं कुछ नया लेके अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।